Hey guys, welcome to Gilg Mentor Online e-learning platform I hope आप जहां भी होंगे, बहुत अच्छे होंगे सबसे पहले तो मैं आप सब का बहुत बहुत शुक्रिया करूँगा जितने भी लोग Gilg Mentor के साथ जुड़े हैं और मुझे खुशी इस बात की होती है कि Gilg Mentor पिछले आठ महीनों से बहुत बड़ा परिवार बना चुका है जि हां, हमने सपना सजाया था 2015 में, लेकिन हमने आप सब के लिए सपना 2015 में सजा कर 2018 की फरवरी से आपके लिए काम करना शुरू किया जी हां, आठ महीने हमें पता ही नहीं चला कि आप सब के बीच में कैसे निकल गए बस यही हम चाहते हैं कि 2019 की जो ब्लैंक बुक है, उसके अंदर कुछ नया शब्द, नय परिवार, नय लोग हमारे साथ जुड़े जी हां, गिल्ज मेंट और एक ऐसा आपके लिए प्लेट फॉर्म है, जहां से आप व्यक्तिगत तोर पर नहीं, बल्कि विवारिक तोर पर बहुत को सीखेंगे जी आपको बताना चाहूँगा कि आपके आने वाले पेपर, चाहे PPSC की बात करें, चाहे हम PPSC भी कलर्क की बात करें, पटवारी है, IBPS है, रेलवेज, चाहे SSC जो भी एक्जामस हैं, इन सभी के लिए बहुत जल्दी आपके लिए लाइफ क्लासे शुरू होने वाली हैं और इसके साथ में आपको study notes भी provide किये जा रहे हैं, जो भी हम teach करते हैं, ठीके अभी तक आपके लिए कोई भी test series हमने शुरू नहीं की है, जी हाँ, जो भी आगे update होगी मैं आपको बताता रहूँगा, लेकिन add present हमा आपको जो भी provide करवा रहे हैं, वो वीडियो के नीचे comment अंतीम series होगी, वो मैं आपको second of January को करवाऊँगा, उसको देखना नहीं बुले, उसके साथ में मैं पिछले कुछ महीनों के top 500 MCQ हैं, वो आपको देने जाऊँगा, जी हाँ, वो ऐसे questions होगे, कि जो हिंदी और English में होगे, और वो देखने के बाद में, पढ़ने के बाद म what, who, और why, right, तो मैं चाता हूँ कि आपके लिए ऐसा काम करूँ मैं, और गिल्ज मेंटोर आपके लिए कुछ ऐसा करें, कि जिससे कि आप हमेशा याद रखें, पंजाब गवर्मेंट की जितने भी papers हैं, उमीद करते हैं कि 2019 में conduct हो जाएं, और नई भरतियों का इंतजार क जिससे कार हो जाएं, जी हाँ, बताना चाहूँगा कि पंजाब का जितना भी current affair है, चैह हम बात करें, government schemes ने launch की गई हैं, 2017 या 2018 की बात करें, after that पंजाब की history, geography जो भी है, इसके history के GK के questions हैं, इन सभी के lectures हमने cover कर दिये हैं, description box में link दे दिये हैं, वहाँ से जाकर देखना नहीं भूने, right, उसके बाद में, उसके बाद में बताना चाहूँगा कि अगर आप हमरे whatsapp group को join करना चाहते हैं, तो description box में link दे दिया गया है, telegram group को आप मुझसे जुड़ सकते हैं, या आप instagram पर भी मुझसे जुड़ सकते हैं, आपके कोई भी queries होती है, भीजिए हम नहीं होगा, जी हाँ, इसके साथ में जुरूरी नहीं है कि आपको खाने से पहले लेनी है, खाने के बाद में लेनी है, सोने से पहले लेनी है, सोने के बाद में लेनी है, depend on you, जी हाँ, ऐसी दवाई होगी, क्योंकि रामबन विदीक ऐसी होती है, कि जिसको आप जैसे ही ल लिए मैं आपको ऐसे तरीके ऐसे टॉनिक देने जा रहा हूँ ट्रिक्स यानि वो ट्रिक्स जिससे कि आप बहुत बड़े-बड़े कुछन्स कुछी सेकंड्स में करने में कम्प्रीट करने जाओगे जी हाँ बहुत ही खुबसरों से क्वेशन्स होंगे आपके लिए बताना चाओँगा कि ऐसी रामबन वीदी होगी और जो की आने वाले पेपर्स के लिए बहुत ही फ्रूट कूल सेशन होने वाला है चलिए क्लास की शुरुवात से पहले जैसा आप सबको पता है कि मैं मोटिवेशनल थौट आपको करवाता हूँ लेकिन आज मैं कुछ लाइने लेके आया हूँ और ये लाइने आपको याद रखनी है नया साल एक खाली पेज की तरह है एक खाली मैं कहाँ दूँ कि कॉपी की तरह है आप इस बुक में अपना पैन उठाइए इतना अच्छा लिखिए कि याद रखाए लोग आपको याद रखें और इतना अच्छा लिखिएगा लिखने का मतलब कि जो आपकी 374-365 क्योंकि 374 में इसलिए बोला है कि आज का दिन निकल किया है और ये भी मैं पूछने वाला हूँ यार आज का दिन कैसे स्पेंड किया आप सब ने जी हाँ मुझे बताइएगा कमेंट बॉक्स में वेट करूँगा मैं कि इस किसने क्या क्या लिखा है चलिए बात करता हूँ कि इस ब पर केला कॉशन आपको स्क्रीन पर दे दिया गए ये रहा ऐसी कोशन बहुत इंपोर्टेट है आप में से की ऐसी विद्वान बंदू है जिन्होंने मैंस बहुत अच्छे सी कर रखा है कई ऐसे भी हैं जिन्हों को मैंस से बहुत डर लगता है देखो भई लोग सोचेंगे कि यहाँ पर mensuration के questions उठाए है यह सारे के questions mensuration के लिए है मैंने आपको पहले कहा था कि mensuration मैं आपको सिर्फ तीन trick में complete करवाने वाला हूँ हलाकि formulas अलग से हैं वो आपको याद करने ही पड़ते हैं यह जो देशी दवाई है कहां कहां पलाई होगी इसके बाद में आता है square ठीक है इसके बाद में आता है circle इसके बाद की बाद करें मेरे प्यारे बंदूओ circle की बाद की बाद करें तो हम लोग सोचेंगे rectangle के लिए इसके बाद में आजए आप parallelogram इसके बाद में rhombos rhombos के बाद में trapezium trapezium की बाद में आज़े यह यार 3D पे 3D की बात करें तो चाहे वो आपके cube है, cube board है cylinder है या हम बात करें कि sphere है, hemisphere है even की polygon पे भी आपको देशी दवाई काम देगी यार क्या खुबसुलत question होगे, देखो कितने जबर्दस मज़ा आएगा आप सबको देखो पहले में example देता हूँ कि अगर मैं एक rectangle बना लेता हूँ मैंने छोटा सा rectangle बनाया है, यार मेरी ड्रोइंग अच्छी नहीं है, थोड़ा सा परजेस्ट कर लिया गरो अगर इसकी length 100 है और इसकी breadth भी 100 है मैं area निकालूँगा तो area का formula होता है length into breadth अगर मैंने यहां भी 100 रखा, यहां भी 100 रखा तो total मेरे पास हो गया 10,000, यह हो गया इसका area चैह हम meter square में लेने, चैह centimeter square में ले ले अब question यह कहता है कि अगर इसकी length को आपने 5% increase कर दिया तो 100 पे 5% कितना होगा, 105 और यह 90% मतलब 10% decrease का मतलब 90% हो गया, right अब यहां एरिया निकालेंगे, तो आपने लिखा 105 इंटू 90, तो यह कितना होगा, आपके पास 0, 9, 5, 45 और 9, 9, 9, जी तो पहले से decrease हुआ या increase हुआ, तो decrease हुआ, decrease हुआ कितना, साड़े 500 अब साड़े 500 decrease हुआ है, तो इसका percentage निकालेंगे, तो जब आप percentage value निकालते हैं, तो आपको मालूँ होगा, decrease या increase को रखा जाता है, उपर और जो actual value होती है, उसको रखेंगे, नीचे और into 100, 2,0 से 2,0 कैंसल कर दीजी, 1,0 से 1,0 कैंसल कर दीजी, 55 को 10 से डिवाइड करेंगे, तो मेरे प्यारे बंदू, आपके पास 5.5% आएगा, decrease, इसका मतलब आपका option number second, मैं आपको ऐसा नहीं कहूंगा, कि ऐसा काम करें, अग ठीक है, यह रहा box, इस box में लिख रहा हूँ, A plus B, ठीक है, और आपको याद रखना है, आगे के questions कैसे करने, जी हाँ, आपको लिखना है कि A into B upon 100, ठीक है, तो यहाँ पर plus का symbol लगा लेते हैं, अब आपको देखो, इसमें confusion यह रहेगा आप सब का, कैसे रहेगा, confusion, कि confusion नि पास increase है, 10% decrease है, जी हाँ, 5% increase है, और 10% decrease है, अपोन में 100 कर दीजी, 0 से 0 cancel हो गई, तो मैं इसको इस तरह से नहीं देख सकता, मलब 5.2 का, 5.5 यहाँ पर 2,5 नहीं है, यहाँ पर 5.2 कितना हो जाएगा, अपने पास half करेंगे, तो 5.5 हो जाएगा, जी हाँ, 5.5 हो जाएगा कैसे हो जाएगा, सुन लो, कि 5 बटा 10 है, तो मैं इसको cancel करूँगा, तो 1 बटा 2, 1 बटे 2 का मतलब आदा हो गया, तो यह लिख लीजी, तो यह मतलब, यह overall निकल का किसा यह आया, मेरे प्यारे बंदूओ, यह percentage आप लगाना नहीं बूलेंगे, निकल के यह आया, कि 5.5% आपके पास decrease, अब आपको कैसे पता चलेगा, देखो जब भी आप यह question करते वक्त, आपके पास value यहाँ minus में आ रही है, तो आपका answer decrease है, अगर plus में है, तो increase है, जी हाँ, यह question match कर लीजी, आपके सामने answer है, अब मैं आपको basic तरीका नहीं बताऊंगा, मैं आपको चुठक 50% decrease कर दिया, 0 से 0 cancel कर दिया, यह देखो, हम इन दोनों को अगर करेंगे, तो हमारे पास कितना हो गया, minus के 100, और यह हो गया, minus or minus plus, यानि 5, 25, जी हाँ, 5, 25, 0 से 0 cancel होगी, तो हमारे पास minus 75 हो गया, 75 का मतलब उन्होंने पूछा था कि कितना reduce होगा, तो 75, यानि आपका option number 4 is the right answer, next question दीखिएगा, if the side of square increase by 50%, 50% अगर आपने increase कर दिया, 25, 25, ठीक है, यहाँ पर plus, 25 into 25 भटा में 100, 25 और 25 कितना होता है, 50, और इन दोनों को cancel कर दिजे, 4, अब 25 को जब आपने 4 से काटना है, तो आपको obvious बात है, कि कितना आ जाएगा, आपके पास question देखो, 6, 24, तो 6.25 आ गया, 6.25 मिला देगा, तो 56.25 आपका answer आ गया, जी हाँ, हलांकि maximum students इस पर ये भी काम कर सकते हैं, आप, आप देखो, काम करने को बहुत सरे तरीके हैं, एक स्केर बटा में 100 कर दीजी, ये भी है, लेकिन मैं आपको एक ही तरीका दे रहा हूँ, कि जो आपके हर जग अप 50%, भया, 50% increase कर दिया, 50-50, प्लस में 50 into 50 upon में 100, जी हाँ, 50-50 कितना हो गया, 100, 0-0-5, 25, 125, आपका option number first, जी हाँ, अगला question देखेगा है मेरे साथ, length of rectangle increase 20%, decrease 20% देखो, अब ये कहेंगे लोग, एक बार student था, उसने मैंने ये question पूछ लिया, सर बोले, अगर 20% बढ़ गी, 20% क वो बुले 0 है, बुले दोनों खतम हो गई, तो आप भी ऐसा काम नहीं करें, 20% increase, मैंने क्या कहा, कि A plus B, AB plus AB upon में 100, ठीक है, यहाँ पर देखो, इन दोनों के बीच में multiply गुना है, जूड मत देना, गल्ती नहीं कर नहीं, दो बार देख लिया करो, किसी lecture को, नहीं समझ में आता, 20 increase हुआ है, 20 decrease हुआ है, जी हाँ, मैंने यहाँ पर plus कर दिया, तो minus है, इसके लिए शमा चाओँगा, जी हाँ, फिर हम लोग क्या करेंगे, multiply, 20 increase है, into 20 decrease है, upon में 100, यह लिजिए, देखो, वहीं 20 plus के हैं, और 20 minus के हैं, तो दो दुरी कितने होगे, 4, 4 किस के होगे, minus के इन दोनों की बात करूँ, plus minus 0 है, तो 4 परसेंट आपके पास क्या है, decrease option number second विल्कुल correct होगा, जी हाँ, अगला question लेटे है, number 6 question, यहाँ पर increase की बात हो रही है, तो आप obvious बात increase होगा, तो 125 परसेंट ही होगा, चलिए, अगला question, यहाँ पर कहा गया है, कि increase कर दिया गया 10%, ठ decrease कितना होगा, यह लिख लिए, कैसे करेंगे आप, 10%, जी हाँ, यह 10 है, यह हो गया 10, यह हो गया 10, कर जाएंगे, बस, ठीक है, यह लिजे, कितना होगा आपके पास, इन दोनों को आपने increase किया है, 10 और 10, 20, और यह हो गया आपके पास 1, यानि 20 और कितना होगा, 21, अब या लेकिन इस question के अंदर particular जो एक line है, वो यही है, कि remains 10, वो same रहता है, तो आप ऐसे question में क्या मानेंगे, 10% increase है, और X% decrease है, जी हाँ, यहाँ पर decrease आपको दे रखाए, तो उन्होंने कहा है, कि will base will have to be decrease, तो आपने क्या काम करना है, इसी तरीके से बिलकुल गबराएं नहीं, जैसे 100 का अगर आप 2 निकालेंगे, तो 50% हो गया, 100 का 3% निकालेंगे, तो 33.3 हो गया, 100 का 4 निकालेंगे, तो 25 हो गया, 100 का 5 निकालेंगे, 20 हो गया, 100 का 6 निकालेंगे, तो आपके पास कितना हो गया, 16, 96, 96, 2, 3% हो गया, फिर उसके बाद में 100 का 7 निकालेंगे, तो 14 हो सो का आठ निकालेंगे 12% लगबग हो गया, सो का 9 निकालेंगे तो आपके पास कितना हो गया, 1 by 9% हो गया, पर सो का 10 निकालेंगे 10% हो गया, जी हाँ, और उसके बाद में हो गया कि सो का 11% निकालेंगे तो आपके पास 9 1 by 11% हो गया, जी हाँ, अगर 10% पहले से कोई increase है, तो कितने percent decrease होगा, तो obvious बात है आप ये understood कर लिया होगा इस question को, तो आपके पास answer number क्या हो जाता, third, जी हाँ, बहुत ही अच्छा question है तो आप इस तरह से थोड़ा सा question को practice के तौर पर करवेंगे तो आपके लिए अच्छा होगा, जी हाँ अगला question बहुत ही खुबसरुत है यहाँ पर कहा गए कि radius 1% बढ़ा दी गई है तो बताइए कि area भी कितने percent बढ़ेगा एक में चीज बताता हूँ, जब भी आपको circle के अंदर, यानि diameter अगर बढ़ने की बात है या आपको radius बढ़ने की बात है अगर increase की बात है तो definitely area भी increase होगा कभी भी decrease नहीं होगा अगर decrease दे रखा है तो फिर area decrease होगा अब आप कहेंगे 1% है तो इसका मतलब कैसे लिखेंगे देखो 1 into 1, 1 plus 1 फिर 1 into 1 upon में 100 जी हाँ, लिख लिख लिया 1 और 1 कितना हो गया उपर हो गया, एक को एक से multiply किया तो एक बटे 100, एक बटे 100 का मतलब कितना हो गया दो प्रॉइंट, यानि दो प्लस में क्या लिखा आपने 0.001, जी हाँ तो आपके पास answer हो गया 2.01% जी हाँ, option number 4 is the right answer चलिए अगला question है और ये मैंने question number दे दिया आपको और आपने फटा-फट इसका answer निकाल के दिखाना है मुझे और ये रहा 10.00 question तो comment box में आपके answer दड़ा दड़ाने चाहिए और मैं check करूँगा कि आप में से कितने रोगों के answer सही है जी हाँ, बहुत ही खुबसरुत काम कर रहे हैं आप सब लोग यहाँ पर भी आपको कुछ भी यानि जब भी आपको कोई circle दिया जाता है तो आप में से एक विदवान बंदू होते हैं वो इस तरह से देखो, ये होता diameter ठीक है, diameter, अगर आप कहेंगे कि सर इसके radius में पहले convert करें ऐसा कुछ भी निकरना, आपको देशी दवाई देदी उसको use करें और answer निकाली, जी हाँ फटाफट इसका answer निकालके comment box में देदी जी हाँ, और I will wait your answer बहुत अच्छा लगा, आप सब के साथ इसी परकार गिल्ज मेंटोर को खूब सरा प्यार करिएगा maximum time तक share करिएगा thank you so much guys, मैं मिलूँगा next में तब तक अपना ख्याल रखें